नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जेन कंप्पूटर में और आज मैं आप लोगो इसमें बताने जा रहा हूं कि हम लोग एक फुली फॉर्म को आप किस तरह से बना सकते हैं क्योंकि हम लोग अपनी प्रिविएस वीडियो में फॉर्म के सारे दूर एलिमेंट्स और आट्रिब्विट्स के बारे में नौलीज ले चुकिए अब हम यह पर स्रीव एक फॉर्म को बनाना है बनाने के लिए हम एक लियाओ के पड़ेगी तो हम लोग आप अभी हजडिमल पढ़ रहे हैं तो इसलिए हम लोग से इसको टेवल में तो सब्सक्राइब आप लगा दीजिए फॉर्म का टेक अपना यह ज़रूरी होता है बहुत फॉर्म ने मराबर अपना भी थी एक्षिन में भी आप कुछ में डालेंगे यह से अपना अब मेथट पोस्ट यह इसकी प्रोपर्टीज भग रहा होती है अप चाहता उसका अपनी इतना रख सकते हो आप सब्सक्राइब टेबल जीरो विड़त रख दीजिए आप इसकी सिक्स्टी परसेंट अलाइन कर दीजिए इसका अपना आप सेंटर टी आर टीडी फस्स्स्ट नेम टीडी क्लोज आपका इंपूर्ट टाई बराबर आपका टेक्स्ट पैटन बराबर आपका पैटन के बारे मैंने प्रिवेज वीडियो में बता हुआ है आप महां से देख सकते हैं इसे अपना इसे अपना बता चुक हूँ आपका सेव करते सका लोग रजस्ट रजस्ट प्लेस्ट यह मारूँ यह क्यां पर यूज कर लीज़ अपना प्लेस्ट इस अपना प्लेस्ट वल्डर यह देखिए दोस्तों इसके बाद मैं इसको कमपेश कर लेता हूँ लास्ट नेम टी आर में डालीजी जेंडर अपना टी डी डी इंपूर्ट टाय वराबर आपका रेडियो नेम वराबर आपका फ्यमील आपका इसको नीचे करिए कंट्र्ल्ट एक बर not produce करें हम भाग प्लस प्लस स्टुरी, mail आपका और 211 आपका यहां से DR चलिए इधिए अपको आपके एक प्रवलम्म हो सकती है अगर आपने ईन दोनों के नाम आप कुर दोनों के different रखे तो यहां से आपको तोटची प्रावलम क्रेट हो सकती है, यह देखिए, दोनों अप लोग, एक वाल में सेलेक्शन हो जाएगा, तो आपको क्या करना है, इसमें से कोई एक सेलेक्शन करना, इसलिए दोनों की आडिया आपकी नेम आपके सेव रहेंगे, यह देखिए, इस त अपना इन्पुट टाए बरावर डेट, और यहां से आपका टी आर क्लोज करिए, अपना ही देखिए, अब मान की चलिए, आपको डेट अब बर्द के लिए बोला गया लेकिन उसमें आपको डेट के साथ साथ टाइमिंग भी मेंशन करनी है, तो अब यहां पर आप कर सकत तियों हैं आपको यां पर आप डेट मेंशन कर सकते हैं कुछ भी यहां से आप question यहां से आप when handed to division कर mobile number td input type बराबर आपका text और आपका max length भी कर सकते हो अपना चाहो तो max length में आप डाली है यहां से अपना 10th तो आपका 10th से ज़्यादा ही आपका नहीं लेगा यह देखिए मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए लिखने पर दोस पर प्रोडम क्या है कि user जो आएगा हो सकता है कि कोई अपना आप से use नहीं करना उस form को तो वो हो सकते है कि यहां पर alphabet भी लिखे तो हमके चाहते है कि यहां पर जो भी user आए वो सिर्फ नम्बर कोई है जो form में एक्सेप्ट करें बाकी चीज़ों को एक्सेप्ट ना करें तो यहां पर क्या करेंगे हम लोगों कि numbering के लिए अमरे पास pattern होता है तो आप max length से उसको रोग सकते हो या फिर आप यहां पर लगा सकते हो अपना pattern pattern में क्या करेंगे अपना pattern त्यार कर लेंगे कि यह 0 से लेकर 9 pattern मतलब numeric value होगी और कितने चीज़े आपको 10 था अब इसमें क्या होगा आपका कि वह 0 से लेकर 9 तक की value लेगा मतलब only numeric value और आपका 10 digits ते लेगा उससे ज्यादा वह आपका accept नहीं करेगा जब आप submit पर click करेंगे ताप इसके वहां पर लगा दीजिए अपना पर एक email td यहां रख दीजिए अपना पर input टाइबर आपर email ते email का tag attribute यूज करने से यहां पर क्या होगा आपका अगर आप at the rate नहीं लगाते है डॉट नहीं लगाते है वहां पर आपका error शो कर देगा आपका तीडी यहां पर आपका टिया चली मैं इसमें placeholder देता हूं जरा placeholder में हम लोग डाल देते हैं पर आपका mobile number चली देख लेते थोड़ा सा view अच्छा लग रहा है अब आते हैं हम लोग यहां से आपका tr td में हम लोग यहां पर use करते हैं आपका अब इसमें में मांगे चली मुझे qualification का एक चीज दिखानी थी मैं qualification के लिए बना लेता हूंगे td तो qualification हम अब हमाय काफी सारे चीज़ें इसमें बनानी पड़ेंगी मतला multiple चीज़ों में से हमें कोई एक चीज सेलेक्शन करनी है तो आप radio बटन यूज करिए और वापर हम लोग यूज करेंगे अपने ड्रॉप डाउन तो ड्रॉप डॉप डाउन ने के लिए आपको यहां पर select select आप यहां पर close करिए option में जाएए यहां पर लिखिए अपना qualification option close आपका तो मैं ही तींचर कॉपी कर लेता हूँ नहीं qualification होगी आपको यहां पर board university और एक कर देते हम लोग यहां से आपका pass here let's see oh TD TD शायद मैंने आपके TD क्लोज नहीं करी है TR भी क्लोज नहीं किया हुग है case TD अच्छा मैंने इसको TD में लिख रही नहीं है अपका actual नहीं सारी यह देखिए अपना इनके अंदर की चीज़े बनाते हैं कुछ नहीं चीज़े बताता हुग आप लोग को तो सबसे पहले हम यह बना लेते हैं अपना CTRL D करते हैं इसको अपना हाई स्कूल इंटर्मीडियेट इदो इसमें आपके जाएंगे आपको कुछ और भी दिखाना है इसके अंदर में दियांबर आप एक कॉप्शन यूज़ करना है ओप्ट ग्रूप लेवल बराबर आपका अँडरी दिखाने का Voice इसके अनल गेकर दिखाने आते हैं होगो दिखादीजैंगे आप अपना तो जिससे अठीचन करीगाना चाहिट भी और आप इसके आ अपना तो Hisकिकिन गारना होग्या होगो डिप्लोमा डिप्लोमा नलदीचे मैं डपलोमा डाल देता हूँ आपका डिप्लोमा सिविल नमी है जिसमेभी है तो देखते है किया मनता है इस से अब का था दो है देखिए आपके विजिए यादिंस बंझेола का यह लग दिग्रियु आपके अलग हो जाएंगे आपके, same process हम लोग use करेंगे आपका, same process हम लोग use करने वाले यहां पर अपना, तो इसको लोग copy paste कर लेते ताकि मैं बार बार ना लिखना पड़े, हमारा time थोड़ा बच जाएगा इससे, आपके यहां पर कर दीजिए अपना आप, board, यहां पर कर दीजिए अपना आप, मैं फिलाल अभी एकी board उसके लेता हूं, यह पी board आपका, यहां पर उसके लेते हम लोग अपने university, डेल यूनिवस्टी डाल देते हम लोग इसके अपना यह देखेंए अपना, इसके पासिंग यर में आपको वैसे तो कफी सारा लिखना पड़ेगा इसके अंदर में नैंटीन सेवेंट से जितने से अपको दिखाना है पर आगे जाके हम लोग जावा स्क्रिप्ट में कुछ चीजे पड़ेंगे जिसी चीजे थोड़ी सी एजी हो जाएंगे आपके बदलब में इतना सार इसमें नहीं लिखना पड़ेगा आपका जितना लिखना पड़ रहा है तीक तो आपको यह तरीक लिखने के लिखने के लिए एक आप इसमें तरीक और यूज कर सकते हैं अगर आप लोग को एस्टिमल और याता है तो आप इसमें किस क्रिप्ट कर सकते हैं तो इस script में आपको क्या करना पड़ेगा च्वाटा सा काम करना है यह ज्यादा बड़ा नहीं इसमें बस आपको थोर से लूप के नोले जोनी चाहिए आप यहां पे script लिखिए इस script यहां पे आप close करिए और यहां पे लगए है for loop where i बराबर कहां से start करना मुझे करना 90 70 से start करना है कहां देख चलाना आपको 2010 तक और आपका i प्लस प्लस यह देखिए इसके बाद आपका document.right में आप प्रेंट करा लेजिए अपने option को प्लस content के लिए i जो value को return करेंगा मैं यहां पे content करके इसको अगरा से close करिए यह देखिए अपना यह पूरा close आपका that's it कतम कहानी बस इससे गया होगा आपका एक जो यह रोंगे वो automatically सारी अपने आप आप आजाएंगे आपको काफी सारा इसमें नहीं लिखना पड़ेग चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं अपनी address वगरा के लिए तो TR, TD में अगर आपको कोई डालना है address यह किसी तरह की query वगरा आपको करनी हो यहां पर लिखना है आपको एक text area है इसे हम लोग बोलते है combo box text area rows बराबर आपको कितनी रखनी है 10 calls आपको कितना रखना है 30 place holder हो डाल दीचे अपना आप किसी तरह आपका address लिखना यह को रही है जो भी आप अपने recording यहां पर लिख सकते अपनी यहां आपका text area close हो जाएगा यह देखिए अपना जो लिखना चाहिए आप यहां पर लिख सकते हैं तो यह हमारा कुछ यादा लग रहे हैं 5 कर देते हैं इसको अपना काफी हमारे लिख लाल के लिए इसके बाद TRTD मन के लिए आपको कुछ हम लोगे registration form बना रहे हैं आपको registration बनाना है online examination के लिए तो हमने पूछा आपका वह चूज आपका FF1 जो भी आपको डेना है डेली आपका अब बियार का टेग लागा दीचा भी यहां पर तो डेली नर्डा मेरट चल नहीं तो यहां पर लोगो गर देते हैं अपना भी है नर्डा मेरट और आपका चैन नहीं यहां पर आपके दो अलग कर देगा आती जो आपको रखना होगा अपने असाब से उसके आप अपर अज़ेश्ट करिए अपना इसके बाद आप आप अचाहिए यहां से आपके टीडी क्लोज करिए टीडी में आपका एक यूजर नेम इंपुट एक मेट यूजर से पहले आपको कुछ फाइल अटेज़ कर वाले थे उसके अटेज्ट फाइल अब लिखेंगे अपना फाइल अपना इंपुट टाइप बरावर आपका फाइल अपना बासका अभी इतना लिखना आपको टी आर इसका कुछ यूजर की टी आर टीडी भी लिखना है आपको भई यूजर नेम टीडी टीडी में आपका इंपुट टाइप बरावर अपना यहां पर सुर्फ टेक्स्ट लिखिए पैटन ना बनाएब अपना नहां से आपना टेक्स्ट में होगा का यूजर अपना जो नाम बना सकता हुए अल्फवेट और नमेरिक दुनों को मिक्स करके बना सकता है यह हो जाएगा आपका यूजर नेम के लिए अब आपको बनाना यहां से पासवर्ट तो बनाई अपना टीडी पासवर्ट टीडी टीडी इनपुट टाइप लिखी है पे अपना पासवर्ट बागी जो लेंथ वग आपको देना हूँ अपना दीदीजी अपना आप मैं एक्सलेंथ वग आपको देना हूँ तो और यहां पर अपने छोटा से काम और कर दिया अपना पे अपर अपर रेडिकलर में लिख दिया अपना बियर का टेक लगा के यॉर पासवर्ड शुट भी अबव आफ इस इस जितना को दिना हो उतने अपर अपना करा दी जिपना इस तर से जाएगा आपका यह देखिए अपना चलिए पासवर्ड का डी नहट गए होगा है इसको बंद करीए अपर अपना सेलेक्शन यह हमारा यह कर दीजिए इसको कंफर्म अपना इसके बाद बना जीजिए अपना आपके काम करेंगे चोटा सा टी यार और टी यह कॉल इसमें टू करते हैं अपना और यहाप एक NBSP का टेग लगा के बंद के लिए मनों सी उस करते हैं अपना टी डी क्लोज आपका अधे यार साइड कर रहा है फाइनल में टी यार टी डी सारी टी एच लिए लिए इसको अपना कॉलस्पन टू अपना इंपुट टाइप रावार आपका सब्मिट वैल्ल्यू रभण वोर आपका उजागा या या प्रेReally अपना है इंपुट का रिसेट रिसेट क्लिक कर आपका अपने खलर गलास प्रावा तो रिसेट प्ली करते हैं पूर पूरर फर्म होगा वह ब।्लैक होगा बलाव का ब्लैंक यह देखिए टियार क्लोज आपको यह से तो यह मारा बन गई complete form इसको थोड़ा सा हम लोग adjust कर देते हैं ही से अपना जितना हो सकता है तो हम यह से ले देता हूं इसको से बहले busy color orange ठीक है इसके बाद हम लोग थोड़ा सा इसमें cell spacing कर जीते हैं आपका 10 यह देखिए अपना इसके बाद इसमें एक चीज अम लोग और लगा सकते हैं आप यहां पे field set यह पर लगाना था अपको legend online ssc form और लास्ट में क्या करना है आपको यहां से table close form close और आपका field set हो का वो close field set से क्या है मेरा मैं दिखाता हूं आपको यह आपका field set आपका align center आपका ठीक है अब इसको मैं यहां से बंद करता हूं मैं आपका field set क्या है नहीं center नहीं लेगा आपका चलिए हम लोग फिला लग इसको पैसी छोड़ देते हैं वो अपना दे सकते हैं से यह देखिया अपना तो यह था हमारे एक चोड़ी सी series जिसे हम लोग ने सीखा कि आप एक user interface user form किस तरसे बना सकते हैं तो वीडियोज आई होब आपको अच्छी लगे तो like, comment और share जरूर कर दें अपना और ताकि इस वीडियो को benefit और भी लोग उठा सकें इसके बाद जो हमारी series लाइगी वो table से related होगी, frames होगी आपके और navigation frame होगी then उसके बाद हम लोग start करेंगे अपना CSS कि एक्च्वल में अचकल कहा है कि जससे आपका bootstrap आया हुआ है तब से लोगों ने सब्सक्राइब करना छोड़ती है आपका, means वो CSS पे तो work करते हैं लेकि नितना नहीं करते हैं जितना पहले करते थो लोग तो थोड़ा बहुत काम जो institute वाले आजकल mostly वो लोग क्या करवा रहे हैं कि थोड़ा बहुत CSS पढ़ागे वो सिधर bootstrap पे काम करवा देते हैं क्योंकि bootstrap में बहुत ही easy way में काम हो जाता लेकिन जब तक आप लोगों को core की knowledge नहीं है CSS के अंदर में तब तक आप bootstrap को पूरी तरह से handle नहीं कर सकते हैं तो आने वाली वीडियो में आपको